गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, बाजार दर्शन पाठ पढ़ा तो समरी भी याद की होगी। तो चलिए डिस्कस करते हैं बाजार दर्शन पाठ के क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन है, बाजार का जादू चढ़ने और उतरने पर मनुष्य पर क्या क्या असर पड़ता है? तो देखिए, बाजार का जादू चढ़ने पर मनुष्य अनावश्यक वस्तुओं को खरीदने लगता है। वह घर में अधिक से अधिक वस्तुओं का संग्रह करने लगता है, समाज से अलग थलग हो जाता है। बाजार का जादू चढ़ने पर समाज में झूठ, कपट, छल, धोखे को बढ़ावा मिलता है। बाजार का जादू उतरने पर उसे पता चलता है कि जेब भी खाली हो गई और जो अनावश्यक वस्तुएँ उसने खरीदी थी वो सुख देने की बजाय उसे दुख दे रही हैं। इसलिए वह बाजार से केवल आवश्यक वस्तुएँ खरीदने लगता है और बाजार के जाल में फंसने से बच जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाजार में भगत जी के व्यक्तित्व का कौन सा सशक्त पहलू उभर कर सामने आता है? क्या आपकी नज़र में उनका आचरण समाज में शांति स्थापित करने में मददगार हो सकता है? जी हाँ, भगत जी केवल उतना ही धन कमाते हैं जितना उन्हें आवश्यक हो। वे धन का संग्रह नहीं करते। वे आत्मसंयमी, मितव्ययी तथा स्वाभिमानी व्यक्ति हैं। बाजार के आकर्षण का उन पर कोई असर नहीं पड़ता। वे केवल वही वस्तुएँ खरीदते हैं जिनकी उन्हें जरूरत होती है। भगत जी का यह आचरण समाज में शांति स्थापित करने में मददगार हो सकता है। यदि हम दिखावे की इस आदत से बचें तो समाज में असंतोष, कपट और शोषण कभी नहीं हो सकता। फिजूल खर्ची पर काबू पाने से समाज में शांति स्थापना हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाजारूपन से क्या तात्पर्य है? किस प्रकार के व्यक्ति बाजार को सार्थकता प्रदान करते हैं? बाजारूपन का अर्थ है दिखावा और बनावटीपन। बाजार का अर्थ है अधिक से अधिक सामान बेचना और अधिक से अधिक लाभ कमाना। बाजार की चमक दमक ही लोगों को अपनी ओर खींचती है और उनकी जेबें खाली करती है। जो लोग अपनी ज़रूरत के अनुसार बाजार से सामान खरीदते हैं, वही बाजार को सार्थकता प्रदान करते हैं। ऐसे लोग पैसे की ताकत से प्रभावित नहीं होते। बाजार लोगों के लाभ के लिए होता है और उनकी आवश्यकताओं को पूरा करता है। बाजार की सार्थकता इसी में है कि वह छल कपट और शोषण को बढ़ावा न दे और लोगों के कल्याण के लिए केवल ज़रूरत की चीज़ें ही बेचे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बाजार किसी का लिंग, जाति, धर्म या क्षेत्र नहीं देखता, वह देखता है सिर्फ उसकी क्रय शक्ति को। इस रूप में वह एक प्रकार से सामाजिक समता की भी रचना कर रहा है। क्या आप इस बात से सहमत हैं? जी हाँ, बाजार किसी का लिंग अथवा जाति, धर्म या क्षेत्र नहीं देखता, वह केवल मनुष्य की क्रय शक्ति को देखता है। लेकिन इस भावना के कारण बाजार ने धनिक वर्ग को जन्म दिया। यह वर्ग केवल पैसे को ही देखता है। पैसा कमाने के लिए वह कोई भी अच्छा या बुरा रास्ता अपना लेता है। इसके लिए वह शोषण, झूठ, छल कपट का सहारा लेता है। धनिक वर्ग से सामाजिक समता की आशा कभी नहीं की जा सकती। बाजार सामाजिक समता तभी स्थापित कर सकता है जब वह केवल आवश्यक वस्तुएँ बेचे और भगत जी के समान ग्राहक केवल वही चीज़ें खरीदे जिनकी उसे ज़रूरत हो। लेकिन दुख तो इस बात का है कि आज बाजार में झूठ, कपट और धोखे को बढ़ावा दिया जा रहा है और लोग दिखावे में आकर अनावश्यक वस्तुएँ खरीदते जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप अपने समाज से कुछ ऐसे प्रसंग का उल्लेख करें कि जब पैसा शक्ति के परिचायक के रूप में प्रतीत हुआ और दूसरा जब पैसे की शक्ति काम नहीं आई। देखिए, इस क्वेश्चन में विरोधाभास है। एक तरफ तो ये कहा जा रहा है कि पैसा सब कुछ है, लेकिन साथ ही ये भी है कि पैसा कुछ नहीं है। तो आइए पहले क्वेश्चन पर हम डिस्कस करते हैं कि जब पैसा शक्ति के रूप में सिद्ध हुआ। वर्तमान समाज में अनेक ऐसे उदाहरण देखने को मिलते हैं कि जहां हम पैसे को शक्ति का परिचायक बनते हुए पाते हैं। आज अगर सरकारी कार्यालय में कोई काम करवाना हो तो बिना पैसे के संभव ही नहीं। अगर अच्छी नौकरी चाहिए तो पैसा, व्यापार करना हो तो पैसे की ज़रूरत, बच्चों को उच्च शिक्षा दिलानी हो तो पैसे की ज़रूरत, यहाँ तक कि धनिक परिवार में अगर बच्चों की शादियाँ करनी हो तो भी पैसा चाहिए। समाज में पैसे वाले का ही सदा सम्मान होता है, गरीब का नहीं। कहा भी गया है, सर्वे गुणा कांचनम आश्रयन्ते। देखिए, यह भी सच है कि पैसा सब कुछ नहीं है।
पैसे के बल पर यदि व्यक्ति का विश्वास और प्रेम जीतना हो तो कभी नहीं जीता जा सकता। अक्सर देखने में आया है कि हम पैसे के बल पर न किसी का ईमान खरीद सकते हैं, न प्यार, न विश्वास, न श्रद्धा। विश्वास को विश्वास से, प्रेम को प्रेम से जीता जा सकता है। अतः पैसे के बल पर संसार में प्रत्येक वस्तु नहीं खरीदी जा सकती। तो यहाँ हमने देखा कि विरोधाभास है कि पैसे के बिना भी काम नहीं चलता, लेकिन पैसा सब कुछ भी नहीं है। तो बच्चों, आज का गृह कार्य है प्रश्नोत्तर लिखकर याद करेंगे और आगे के क्वेश्चन अगले वीडियो में। Thank you.